आज के वीडियो में हम एक बहुत ही गुणकारी आयुर्वेदिक औषधि के बारे में जानेंगे। ये बहुत इजीली अवेलेबल है, कीमत में बहुत सस्ती है, आपको बनी बनाई मिल जाती है। बहुत सारी आयुर्वेदिक कंपनियां इसे बनाती है, लेकिन आप घर पे भी इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। और इसकी खास बात यह है कि सभी लोग इसे ले सकते हैं, सभी प्रकृति के लोग इसे ले सकते हैं। यानी आपकी वात, पित्त, कफ दो दोषों की बनी या फिर त्रिदोषज प्रकृति, किसी कोई भी इसे ले सकता है। साथ ही में आप इसे वेट गेन के लिए भी ले सकते हैं या फिर वेट लॉस के लिए भी ले सकते हैं। इसका नाम है रसायन चूर्ण। ये एक बेस्ट टॉनिक है। आयुर्वेद में इसे उत्कृष्ट रसायन कहा हुआ है और रसायन के साथ साथ ये वाजीकरण का भी काम करता है। रसायन चूर्ण शरीर में बीमारियों को खत्म करके उसके बाद टॉनिक का काम करता है। ये हमारे सभी धातुओं को बढ़ाने वाला है, शुक्र धातु को भी ये बढ़ाता है। किसी को अगर यूरिन रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो उसको भी कम करता है। हमारी आयु को बढ़ाने के लिए, लंबी उम्र के लिए ये मदद करता है। साथ ही में बालों के लिए भी ये बहुत अच्छी औषधि है। वात, पित्त, कफ इन तीनों दोषों को शरीर में इनका बैलेंस बनाए रखने के लिए ही हम मदद करता है। शायद आप में से भी बहुत सारे लोग इसका सेवन ऑलरेडी कर रहे होंगे, लेकिन अगर आपको इसके पूरे फायदे चाहिए तो आपको इसकी सही जानकारी होना बहुत ज़रूरी है कि आयुर्वेद में इसके क्या गुणधर्म बताए हुए हैं, कौन-कौन से बीमारियों में आप इसे ले सकते हैं, इसे लेने की सही विधि, इसकी मात्रा क्या है, या फिर आपने इसका सेवन कब करना है, किस अनुपान के साथ आपने इसे लेना है, तो इसकी पूरी जानकारी हम इस वीडियो में देखेंगे। पूरी जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं, आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आयुर्वेद की सही जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। वाग्भट ऋषि ने अष्टांग हृदय इस ग्रंथ के उत्तर स्थान के रसायन विधि अध्याय में श्वद्रंष्टादि चूर्ण का वर्णन दिया हुआ है। ये जो श्वद्रंष्टादि चूर्ण है इसे ही रसायन चूर्ण के नाम से जाना जाता है। अब देखिए, ये जो रसायन चूर्ण है इसमें तीन इंग्रेडिएंट है। तो इसमें सबसे पहला जो इंग्रेडिएंट है वो है गोखरू या गोक्षुर, इसे संस्कृत में श्वद्रंष्ट कहा जाता है। दूसरा इसमें जो इंग्रेडिएंट है वो है आमल की यानी आंवला, तो आंवले का जो फल है वो इसमें इस्तेमाल किया जाता है। तीसरा जो इंग्रेडिएंट है वो है गिलो या गुड़ुची, तो गुड़ुची का जो कांड यानी जो स्टेम है वो इसमें इस्तेमाल किया जाता है। गोखरू, गिलोय और आंवला इन तीनों को समान मात्रा में इस रसायन चूर्ण में मिक्स किया जाता है। इन तीनों को आप 50-50 ग्राम की मात्रा में या फिर 100-100 ग्राम की मात्रा में इनको साथ में ले सकते हैं। तो इनको अच्छी तरह से छाव में सुखा के फिर इसका चूर्ण बना के इस चूर्ण को कपड़े से छान के अच्छी तरह से आपने एक कांच की बॉटल में भर के रखना है। ये बहुत ही सस्ती दवाइयाँ है, आप बहुत ईजीली इसे घर पे बना सकते हैं। कीमत में तो ये बहुत सस्ती है और बहुत आसानी से बन जाती है, लेकिन इसके अनगिनत फायदे हमें मिलते हैं। तो चलिए देखते हैं कि वाग्भट ऋषि के अनुसार रसायन चूर्ण के सेवन से हमें क्या-क्या फायदे मिल सकते हैं।
वाग्भट ऋषि कहते हैं, चूर्णम श्वद्रंष्टम आमलकम अमृतानाम लिहम ससर्पि मधुभाग मिश्रम वृषः स्थिरः शांत विकार दुखम समाशतम जीवति कुष्ठकेशः। सबसे पहला जो फायदा वाग्भट ऋषि कहते हैं वो है वृषः स्थिरः। अब देखिए, ये जो रसायन चूर्ण है ये सातों धातुओं को बढ़ाने वाला है, यानी हमारे शरीर में जो रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, इन सभी धातुओं को ये बढ़ाता है। लेकिन वो कहते हैं वृषः स्थिर, यानी शुक्र धातु को ये बढ़ाता है, वीर्य को बढ़ाता है। तो जिन लोगों को इससे संबंधित कोई समस्या है तो वो लोग इसका सेवन ज़रूर कर सकते हैं। साथ ही में सातों धातुओं का जो सार है, यानी जो ओज है, जो हमारी अच्छी इम्यूनिटी के लिए बहुत ज़रूरी है, तो उसको भी बढ़ाने के लिए ये जो रसायन चूर्ण है ये हमें मदद करता है। दूसरा फायदा जो वाग्भट ऋषि कहते हैं वो है शांत विकार दुखम, यानी शरीर में जो भी बीमारियां है वो अपने आप में दुख का कारण है, तो इनको कम करने के लिए, इनको शांत करने के लिए ये रसायन चूर्ण मदद करता है। अब देखिए, इसमें जो पहला इंग्रेडिएंट है यानी गोक्षुर या गोखरू, तो ये बॉडी में जो नेचुरल टॉक्सिन्स है उनको निकालने के लिए, यूरिन के द्वारा इनको निकालने के लिए ये बहुत अच्छे से मदद करता है। तो जिनको भी पेशाब से संबंधित कोई समस्या है, पेशाब में बहुत ज़्यादा जलन होती है या फिर यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, पेशाब के लिए बार बार जाना पड़ता है, या फिर रुक रुक के जिनको पेशाब होता है, पेशाब से धातु निकलती है, या फिर जिनको पत्थरी की समस्या है जिसे आयुर्वेद में अश्मरी कहा जाता है, यानी रीनल कैलकुलस है, तो वो सभी लोग इस रसायन चूर्ण का सेवन कर सकते हैं। साथ ही में जिनको हार्ट रिलेटेड कोई डिसीजेस है या जिनका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, जिनके शरीर में वाटर रिटेंशन है, या फिर किसी को अगर सूजन है, यानी जिसे आयुर्वेद में शोथ कहा जाता है, तो इन सभी अवस्थाओं में आप रसायन चूर्ण का सेवन कर सकते हैं। तीसरा फायदा जो वाग्भट ऋषि बताते हैं वो है समाशतम जीवती, यानी जो व्यक्ति इस रसायन चूर्ण का सेवन करता है वो सौ वर्ष तक जीवित रहता है, यानी उसकी दीर्घायु रहती है। अब देखिए, इस रसायन चूर्ण में जो तीनों औषधियाँ है, गोक्षूर, आंवला और गिलो, ये तीनों ही रसायन औषधि है। आंवले आंवला जो है उसको वयस्थापन करने वाला कहा गया है, यानी जो हमारी आयु है उसको स्थिर बनाए रखने के लिए वो मदद करता है। शारीरिक स्वास्थ्य के साथ साथ ही मानसिक स्वास्थ्य, इंद्रियों का बल भी वो बढ़ाता है। और जो गिलोय है उसको तो संजीवनी अमृता कहा गया है। तो ये बहुत ही अच्छी रसायन औषधियाँ है। तो इन तीनों के सेवन से हम दीर्घायु प्राप्त कर सकते हैं। इसके साथ ही वात, पित्त, कफ, इन तीनों दोषों पर इस रसायन चूर्ण का असर है। ये वात और पित्त का शमन करती है, इनका बैलेंस बनाए रखती है और साथ ही में कफ को बढ़ाती है। तो ये जो अच्छा वाला कफ है, जो शरीर में स्थिरता बनाए रखे, उस कफ को ये बढ़ाती है। तो तीनों प्रकृति के लोग इसे ले सकते हैं, इसका सेवन कर सकते हैं।
एक और इम्पॉर्टेंट बेनिफिट जो हमें इस रसायन चूर्ण के सेवन से मिल सकता है वो है कृष्ण केश है, यानी बालों को काला बनाए रखने के लिए ये मदद करता है। अब देखिए, जो वात दोष जब शरीर में बढ़ता है तो वात के कारण खालित्य यानी बालों का झड़ना और पित्त के कारण पालित्य यानी बालों का सफ़ेद होना, ये समस्या दिखाई दे सकती है। स्पेशली उम्र के साथ साथ यानी 35 या 40 के बाद भी बालों की समस्या दिखाई देती है, तो उन सभी अवस्थाओं में ये रसायन चूर्ण मदद करता है। तो चलिए अब देखते हैं कि अमृत के समान इतने सारे फायदे देने वाला ये जो रसायन चूर्ण है इसके सेवन की सही विधि क्या है, इसके बारे में भी वाग्भट ऋषि ने डिटेल में बताया हुआ है। तो ये जो रसायन चूर्ण है इसकी मात्रा है 3 से 5 ग्राम। अब देखिए, उम्र के अनुसार या फिर अवस्था के अनुसार, आपके शरीर की बीमारी के अनुसार भी इसका डोज कम या ज़्यादा हो सकता है। तो इसे आपने सुबह आप जितना जल्दी ले सके उतना अच्छा है, क्योंकि रसायन औषधि या रसायन काल में अगर आप लेते हैं तो इसके सबसे अच्छे फायदे हमें मिलते हैं। तो सुबह जल्दी उठ के आपने इसका सेवन करना है। इसे शहद और गाय के घी के साथ आपने लेना है। अब देखिए, जब भी हम इस तरह से शहद और घी के साथ आपको कोई दवाई लेने के लिए बताते हैं तो हमें बहुत सारी कमेंट्स आती है कि जो गाय का घी और शहद है ये विरुद्ध आहार है, एक तरह का जहर है। अब आपका ये जो कन्फ्यूजन है उसको दूर करने के लिए हमने बहुत सारे अलग-अलग वीडियोस बनाए हैं। आपसे भी रिक्वेस्ट है कि आप वो वीडियोस पहले ज़रूर देखें और फिर आप कमेंट में डालें, क्योंकि आयुर्वेद में इस तरह नहीं है, आपको विरुद्ध आहार क्या है वो समझना बहुत ज़रूरी है। तो सुबह इस रसायन चूर्ण को आधा से एक चम्मच की मात्रा में आपने शहद और घी के साथ लेना है। अब इसमें शहद और घी को आपने हमेशा विषम मात्रा में लेना है। अगर आप इसे समान मात्रा में लेते हैं तो ये फिर विरुद्ध आहार है या फिर ये इसके आपको दुष्परिणाम दिख सकते हैं, लेकिन अगर आप इसे विषम मात्रा में ले सकते हैं तो ये विरुद्ध आहार नहीं है। तो जो रसायन चूर्ण है वो 3 से 5 ग्राम और इसमें आप 1 चम्मच गाय का घी और पाव से आधा चम्मच शहद, इन तीनों को साथ में मिला के आपने चाटना है। अब देखिए, जिन लोगों की कफ प्रकृति है या जिनके शरीर में कफ के बढ़ने के कारण कोई तकलीफ है वो लोग शहद का सेवन ज़्यादा कर सकते हैं, यानी घी के कंपैरिजन में वो शहद ज़्यादा ले सकते हैं, क्योंकि जो शहद है वो कफ को कम करता है। लेकिन जिन व्यक्ति की वात या पित्त प्रकृति है या जिनके शरीर में वात या पित्त के कारण कोई तकलीफ है वो लोग गाय का घी ज़्यादा रख सकते हैं। तो इस तरह से ये जो अनुपान है वो आपके प्रकृति के अनुसार, आपके दोषों की स्थिति के अनुसार आप रख सकते हैं। रसायन चूर्ण के ऊपर आप थोड़ा सा पानी भी ले सकते हैं और इसके बाद अच्छी भूख लगने तक आपने कुछ भी नहीं खाना है। प्रिफरेबली 2 से 3 घंटे तक आपने कुछ भी नहीं खाना है। दिन में 1 से 2 बार आप इस रसायन चूर्ण का सेवन कर सकते हैं, लेकिन सुबह जब आप रसायन काल में इसे लेते हैं तो सिर्फ एक बार अगर आप सेवन करते हैं तो भी आपको इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिल सकते हैं। ये एक बहुत ही सेफ औषधि है, इसका आपको कोई नुकसान नहीं है। आप एक लॉन्ग टर्म में इसको रख सकते हैं। कम से कम 3 महीने आपने इसका सेवन ज़रूर करना है ताकि आपको इसके पूरे जो फ़ायदे हैं वो पता चले।
उम्मीद है आज के वीडियो में जो जानकारी हमने आपको दी वो आपको मदद ज़रूर करेगी। आप भी इस श्रेष्ठ रसायन औषधि का सेवन ज़रूर करेंगे और इसे लेने के बाद आपको कैसे लगा वो हमें भी कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइए। साथ ही में आप किस अलग टॉपिक पे आप वीडियो देखना चाहते हैं वो भी हमें ज़रूर बताइए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिए, साथ ही अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ इसे ज़रूर शेयर कीजिए ताकि इस आयुर्वेद के ज्ञान को वो भी जाने, उनको भी ये सब बातें पता चले। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आयुर्वेद को अपनाइए, स्वस्थ रहिए। नमस्कार।